मैदान में उतरने से पहले जब हार का डर सताने लगे, वो जिंदगी क्या जीतेगा जो चुनौती से घबराने लगे। बिल्कुल यही चुनौती आपके लिए अभी आने वाली है बोर्ड परीक्षा की। और भाई इस चुनौती में वही जीतेगा जो डरेगा नहीं। बिल्कुल सही सुना है आपने। इस चुनौती से पहले आपके अंदर जो डर बैठा हुआ है उसे खत्म करना होगा। आज मैं उस डर को ही थोड़ा सा खत्म करने के लिए यहाँ पे कोशिश करूंगा और मैं आप लोगों को यहाँ पे ये बताऊंगा कि board exam के लिए आपके लिए क्या टिप्स हो सकती हैं और आपको क्या-क्या फॉलो करना चाहिए। लेकिन आने वाले जो भी पाँच से छह मिनट हैं वो आपको ध्यान से सुनना होगा, मेरी पूरी बातों को सुनना होगा और बहुत अच्छी तरीके से सुनना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं कि भाई board exam में आपको क्या लेके जाना है, क्या लेके नहीं जाना है और सामान्य निर्देश कौन-कौन से हैं मेरे प्यारे बच्चों। पहला निर्देश आपको स्क्रीन पे दिखाई दे गया होगा। क्या लिखा है कि भैया आपको प्रवेश पत्र जो है ना वो लेकर जाना है। भाई याद रखना है कि प्रवेश पत्र आपको लेकर जाना है। अब आपके चेहरे पर तो स्माइल आई होगी, सर प्रवेश पत्र तो हर कोई लेके जाएगा, लेकिन बच्चों कभी-कभी क्या होता है कि आप लोग जो है ना जल्दबाजी में अपना प्रवेश पत्र घर पे भूल जाते हैं। तो ध्यान रखिएगा आपको अपने पेपर में प्रवेश पत्र जरूर लेके जाना है। दूसरा पॉइंट क्या है, अगर हम ध्यान से देखें तो हमारे पास लिखा हुआ है कि प्रवेश पत्र में लैमिनेशन करवा ले या फिर पॉलीथीन चढ़ा ले। अब मैं अगर बताऊं कि दोनों में बेस्ट क्या है तो मैं आपको सही सही बताऊं तो भाई अगर आप सिंपल सा पॉलीथीन भी चढ़ा लेते हो और स्टेपल कर लेते हो आप उसको, तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। इससे एक बेनिफिट ये है कि अगर इनकेस आपको कोई सिग्नेचर वगैरह करवाना है या कुछ चेंजेस कराने हैं तो वो आपके बड़े आराम से हो जाएंगे। अगर आप लैमिनेशन भी करवा लोगे तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर आप पॉलीथीन चढ़ाते हो then so better. अगर मैं बात करूं थर्ड पॉइंट की मेरे प्यारे बच्चों, तो भैया जिस भी आप स्कूल में पढ़ रहे हैं यदि उसका कोई भी आईडी कार्ड है, जैसे कि आपके पास कोई आईडी कार्ड है जिसमें आपकी फोटो है या नाम लिखा हुआ है या जो भी आपके पास है, वो आप लेके जरूर जाएं, उसे गले में लटका के जरूर लेके जाएं। क्यों सर वो लेकर मैं क्यों जाऊं? क्योंकि उससे एक, एक आपके पास एक अलग आईडी प्रूफ होगा। इन केस आप पेपर देने जा रहे हो, आपका एडमिट कार्ड कहीं पे गिर गया है या एनीथिंग, कुछ भी पॉसिबिलिटीज हो सकती है, तो ऐसे में आपके पास आपका अगर स्कूल का आईडी कार्ड होगा तो आपकी एक अलग पहचान होगी, उसे जरूर लेकर जाएं, गले में जरूर लटका के लेकर जाएं। अगले पॉइंट के बारे में अगर मैं बात करूं तो प्रवेश पत्र को रोजाना लेकर जाना होगा। ऐसा नहीं कि आज प्रवेश पत्र ले गए तो उसके बाद अगले दिन आपको पेपर देने जाना है तो अरे ठीक है स्कूल वाले जानते हैं पेपर में प्रवेश पत्र ले जाने की क्या जरूरत है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, आपको प्रवेश पत्र रोजाना लेकर जाना होगा। अगला पॉइंट है कि प्रवेश पत्र एक बार जांच ले। फाइव और काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि प्रवेश पत्र को एक बार जांच ले, क्या उसमें प्रधानाचार्य के हस्ताक्षर और स्कूल की मोहर लगी है या नहीं। तो ये जरूर एक बार चेक कर लेना कि प्रवेश पत्र जो आपको मिला है क्या उसमें प्रधानाचार्य की मोहर है और उसके बाद आ, मतलब स्कूल की मोहर है और क्या प्रधानाचार्य के सिग्नेचर उसमें है या नहीं, ये जरूर आप लोग जांच लेना मेरे प्यारे बच्चों। अगले बारे अगले आ, जो हमारा निर्देश है वो क्या है कि प्रवेश पत्र पर परीक्षा की तिथि अंकित है तो उस दिन समय से पहुंचे। पहले ऐसा नहीं होता था, हम लोगों के टाइम में आपको अलग से एक डेट शीट मिलती थी और उसके बाद आपको एडमिट कार्ड एक आपका अलग मिलता था। लेकिन अभी क्या है कि जो भी बोर्ड है उसमें क्या है मेंशन कर दिया जाता है डेट। अगर मैं उत्तर प्रदेश बोर्ड की बात करूं तो उसमें डेट मेंशन होता है मेरे प्यारे बच्चों। तो भाई अगर प्रवेश पत्र पे डेट मेंशन है तो आपको सही से उसे उसी डेट में जाना है।
राइट। ध्यान देना कहीं किसी का पेपर छूट ना जाए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे बच्चे भी होते हैं कि आपको डेट ही नहीं याद है कि हमारा पेपर कब है। ऐसा फिलहाल पढ़ने वाले बच्चों के साथ नहीं होता है। निर्धारित समय से 30 मिनट पहले पहुंचना अनिवार्य है। यह नियम है कि आप 30 मिनट पहले पहुंचे, क्योंकि बेटा कोई भी अगर स्कूल होगा, मान लीजिए कि एक एग्जांपल ले रहा हूं कि आपका पेपर 8 बजे से है, एक एग्जांपल ले रहा हूं, आपका पेपर अगर 8 बजे से, 7:30 बजे स्कूल में आपको हर हाल में पहुंचना होगा। 7:30 बजे से एंट्री शुरू हो जाएगी और 8 बजे आपका, आपको जो है बच्चों पेपर मिल जाएगा। ऐसे में आपको ध्यान रखना है कि आपको 30 मिनट पहले जरूर पहुंचना है, लेकिन मैं कहूंगा कि आप कम से कम 45 मिनट पहले ही पहुंच जाएं ताकि आप एक्स्ट्रा 15 मिनट में रिलैक्स हो सके भाई। क्योंकि अगर आप जल्दबाजी में निकले, ठीक है कि भाई मैं पहुंच जाऊंगा, अरे पापा पहुंच जाऊंगा पास में तो है, लेकिन इन केस मान लो ट्रैफिक है या कुछ भी है, कुछ भी प्रॉब्लम हो गया बच्चों, और वैसे केस में आप जो है बहुत हड़बड़ाहट में पहुंचोगे तो एक अलग जो है ना, देखो मैं आपको बोल रहा हूं कि अगर आपको पेपर अच्छे से देना है तो भाई टाइम का स्पेशल ध्यान रखना होगा कि आप, आपकी बॉडी भी तो रिलैक्स में होनी चाहिए ना, कि आपका ये ना दिल धक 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 अंदर कर रहा है, क्या होगा क्या नहीं होगा। एक बार सेंटर पे पहुंचोगे, दो लोग आपको मिलेंगे, चार लोग मिलेंगे, आप बातें करोगे, रिलैक्स हो जाओगे। तो ऐसे में क्या होगा कि आप ना एकदम बिल्कुल फ्री फील करोगे, आपको कोई टेंशन नहीं होगा। इसलिए कभी भी भाई बोर्ड पेपर देने जा रहे हैं या कोई भी पेपर देने जा रहे हैं, जो टाइम मेंशन है उस टाइम पे पहुंचने की कोशिश जरूर करें। वैसे मैं कह रहा हूं 30 मिनट पहले पहुंचना अनिवार्य है। I request to all of you my dear भैया 30 मिनट पहले जरूर पहुंचना, और 45 मिनट तो आपका आइडियल टाइम है, आपको इसमें पहुंच जाना चाहिए। आपको अपना रोल नंबर शब्दों में लिखकर अच्छे से देख लेना चाहिए। बहुत अच्छे से भाई देखिए कि आपको अपना रोल नंबर शब्दों में लिखकर अच्छे से देख लेना चाहिए, क्योंकि अगर आप अपने रोल नंबर को शब्दों में लिख के पहले से प्रैक्टिस करोगे तो एग्जाम में आपको प्रॉब्लम नहीं होगा। तो अपने रोल नंबर को शब्दों में लिखकर जरूर देख लीजिए मेरे प्यारे बच्चों। इसके बाद अगर मैं अगले पॉइंट के बारे में बात करूं तो परीक्षा कक्ष में कॉपी से संबंधित किसी भी बिंदु पे आपको कुछ भी समस्या हो, कुछ भी आपको समझ में नहीं आ रहा कि मैं क्या करूं, किससे पूछूं, क्या करूं, आपको अगल बगल वाले से बिल्कुल भी नहीं पूछना है। आपको अपनी सीट से एक आवाज लगानी है, सर मैम जो भी टीचर आपके, अ, कक्ष में है, जो भी पर, अ, परीक्षा जो कक्ष में उपस्थित है, उससे ये बोलना है कि सर मुझे ये पॉइंट नहीं समझ में आ रहा है, कृपया बता दें। वो आपके पास टीचर आएगा, उस पॉइंट को आपको एक्सप्लेन करेगा। वैसे तो अक्सर होगा कि आपको कॉपी दे दी जाएगी, टीचर बोलेगा कि जब तक मैं कुछ ना बोलूं आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है, मैं अपनी, अपने मेरे साथ जो हुआ वही मैं बता रहा हूं। और उसके बाद टीचर आपको निर्देश देगा कि भाई आप ये भरिए, आप ये भरिए। स्पेशली पहले पेपर में ऐसा ही होगा, कोई जल्दबाजी मत करना, जब तक टीचर कुछ ना बोले अपने आप में बहादुर बनने की कोशिश बिल्कुल मत करना। आप टैलेंटेड हो, आपको सब कुछ पता है, सब कुछ आपने बहुत सारे यूट्यूब पे वीडियोस देख लिए होंगे, लेकिन भैया नियम अलग-अलग होते हैं, इसलिए मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि आपसे जब तक ना बोला जाए प्लीज कॉपी को कुछ भी उसमें नहीं भरना है। कुछ भी समझ में ना आए आप टीचर से जरूर पूछो, जबरदस्ती मत करो जब तक जानकारी ना हो, बहादुर बनने की कोई कोशिश मत करना। अब मैं बात करता हूं कि भाई परीक्षा कक्ष में हमको क्या-क्या लेकर जाना है और क्या-क्या लेकर जाना चाहिए, जेन्युइन चीजें क्या-क्या हैं वो मैं बताता हूं।
सबसे पहले एक पारदर्शी आपके पास बैग होना चाहिए। सर पारदर्शी बैग क्या होता है? आप किसी भी एक स्टेशनरी शॉप पे जाइए, वहाँ पे आपको 10-20 रुपए में एक बैग मिल जाएगा। मैं फिर आपको बोल रहा हूँ, बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करने की कोई ज़रूरत नहीं है। डिजाइनर बैग ले लो भाई, दोस्त देखेंगे, ये सब देखेंगे, कुछ भी ऐसा नहीं करना है। एक 10-15 रुपए का जो भी आपको ट्रांसपेरेंट यानी पारदर्शी इधर से उधर जिसमें दिखाई देता हो वो वाला बैग खरीदना है। स्टाइलिश मत खरीदना कि भैया कलरफुल खरीद लिया, ये है अंदर दिख नहीं रहा है, ऐसा तो आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी। आप डिजाइनर खरीद लोगे, अच्छी चीज़ है, अच्छा लगेगा देखने में, लेकिन अगर एग्जामिनर आया आपका बार बार वो खोल के देखेगा कि इसमें कोई कुछ है तो नहीं, पर्ची वगैरह कुछ भी, तो इन सब चीज़ों से बचने के लिए पारदर्शिता जरूरी है। आप इस पर जरूर ध्यान देना कि भैया पारदर्शी बैग ही ले जाना। अब उस बैग में क्या होना चाहिए जरा ध्यान से देखो, मैं अभी आप ये भी बताऊंगी कौन से कपड़े पहन के जाना है, क्या करना है। बच्चों पारदर्शी बैग में दो नीले पेन होने चाहिए, उसके बाद दो काले पेन होने चाहिए। अगर आप इससे ज्यादा रख सकते हो तो बहुत अच्छी बात है, मैंने मिनिमम नंबर में लिख रखा है कि दो नीले और दो काले पेन होने चाहिए। अब बात कौन सा पेन होना चाहिए, कौन से पेन को यूज करूं, तो भाई जो पेन अभी तक आप यूज करते हुए आ रहे हैं वही आप यूज करें। ऐसा नहीं है कि अभी आप जेल पेन से लिखते थे अब आप डॉट पेन ले लें, ठीक है। तो ऐसा मत करना, जिसमें आपकी राइटिंग अच्छी बनती है जो भी है तो वो वेरी करेगा पर्सन टू पर्सन, मतलब बच्चे टू बच्चा, कि भाई आप जो है कौन सा पेन इस्तेमाल करते हो। हाँ, लेकिन ऐसा पेन नहीं होना चाहिए कि कॉपी के दूसरी तरफ छप जाए, ठीक है। तो इस पर भी ध्यान रखना। अगर आप जेल को पसंद करते हो तो वेरी गुड, आप जेल लेके जाइए। अगर आप डॉट को पसंद करते हो then so good कि आप डॉट भी लेके जा सकते हो। बट मैं बोलूंगा कि अगर आप जेल पेन को पसंद करते हैं तो एक बार प्लीज प्लीज आप डॉट भी अपने पास जरूर रखना। और ओएमआर सीट अगर उत्तर प्रदेश के बोर्ड के बच्चे भरेंगे तो जेल पेन से नहीं भरेंगे, ध्यान दीजिए, आपको बॉल पॉइंट पेन का इस्तेमाल करना है। आप इस तरीके के पेन भी खरीद सकते हो। आपको ये पेन दिखाई दे रहा है, ये भाई एल्कोज बेटर, ठीक है, ये पेन है, पांच रुपए का आता है। इन पेन से भी आप लिख सकते हो, ठीक है, ये भी सेम पेन है, आप इससे भी लिख सकते हो। तो भाई ऐसे पेनों का इस्तेमाल आप कर सकते हो और इससे भी अपना गोला काला कर सकते हो। बट don't use कि भाई आप जेल पेन का यूज मत करो, ठीक है, राइट। तो इस पे जरा ध्यान देना। अब अगर बात करें तो भाई आपके पास एक काला स्केच पेन होता है, कुछ लोग काले स्केच पेन का इस्तेमाल नहीं करते हैं, जेल पेन का इस्तेमाल कर लेते हैं, जो ब्लैक वाला आता है उसका भी इस्तेमाल कर लेते हैं। या फिर मैं आपको एक पेन और दिखाता हूं मेरे प्यारे बच्चों, ये हमारे पास आ, आ, रोटी रो, आ, रोरिटो का पेन है, ये है हमारे पास। आप इस तरीके का पेन भी खरीद सकते हो मार्केट से, इससे भी आप जो है हेडिंग वगैरह डाल सकते हो, ये पीछे कॉपी पे नहीं छपता है, ठीक है। मतलब ये मैं किसी का प्रचार नहीं कर रहा हूं बच्चों, ध्यान देना इस बात को, ठीक है। तो काला स्केच पेन, एक पटरी आपके पास होनी चाहिए। पटरी कैसी होनी चाहिए, क्या मैं छोटी वाली पटरी लूं या बड़ी वाली पटरी लूं? तो भाई जिसमें आप कंफर्ट है वो पटरी लीजिए, लेकिन मैं कहूंगा बारह इंच का अगर आपके पास पटरी है तो आप वही लेकर जाएं। प्लास्टिक का होना चाहिए या फिर लोहे का होना चाहिए, कुछ भी लेकर जा सकते हो, ऐसा कोई भी रूल नहीं है कि आप लेके जाएं, लेकिन हाँ कौन सा लेके जाएं। लेकिन मैं रिक्वेस्ट करूंगा जिस पटरी पे बहुत ज्यादा लिखा हो, फॉर्मूलेज वगैरह जैसे लिखे होते हैं, इन सबको अवॉइड करो, नहीं तो बाहर ही फिकवा दी जाएगी, अंदर नहीं ले जाओगे आप, ठीक है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप प्लास्टिक ले जाते हैं तो देन ज्यादा अच्छा होगा आपके लिए। आप जितना सिंपल बन के जाओगे आपको उतनी ज्यादा कम प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेंगी। जितना पारदर्शिता के साथ जाओगे उतनी कम प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेंगी, उतना ही आप अच्छे से एग्जाम दे पाओगे। नहीं तो आप प्रॉब्लम्स में घिरे रहोगे, एटीट्यूड में जाओगे कि भाई मैं ये कपड़ा पहन के जाऊंगा, मैं तो ब्लेजर पहन के जाऊंगा, एटीट्यूड में रहोगे। सो डियर उतनी ही प्रॉब्लम्स आपको फेस करनी पड़ेंगी। जितनी सिंप्लिसिटी, जितनी पारदर्शिता होगी, जितना आप ट्रांसपेरेंट रहोगे भाई, उतना ज्यादा आपके लिए बेनिफिट होगा एग्जाम में, ठीक है। अब मैं आगे बात करूंगा। तो मैंने बोला भाई पटरी होनी चाहिए, प्रकार आपके पास एक होना चाहिए अगर आप मैथ का एग्जाम देने जा रहे हो, और चांदा भी होना चाहिए आपके पास, एक रबड़ यानी इरेजर होनी चाहिए, पेंसिल भी होनी चाहिए, और शार्पनर यानी कटर भी हमारे लिए आवश्यक है। ये सारी चीजें आपके पास होनी चाहिए। सर पेंसिल क्यों लेके जाऊं? तो देखो भाई कभी कभी क्या होता है कि अगर आपको कुछ भी टिक करना है क्वेश्चन पेपर में तो आपने पेंसिल से टिक कर दिया, मैं तो अवॉइड करूंगा कि आप पेंसिल से मत करो, ठीक है। लेकिन आपको क्वेश्चन पेपर मिला, आप पेंसिल रख रहे हो, आप छोटा सा बिंदु लगा सकते हो कि भैया ये वाला इसका आंसर करेक्ट होगा, ये करेक्ट होगा, क्योंकि पेपर आपको पहले मिल गया, आपने पेपर पढ़ा। मेरी बात ध्यान से सुनिए, मैं बहुत अच्छी बात बता रहा हूँ। आप पेपर को पढ़ रहे हो, आपको लग रहा है इसमें ये वाला आंसर होना चाहिए, आपने पहले उसमें एक हल्का सा एक पेंसिल से बिंदु बना दिया, एग्जामिनर तो मना करता है, बट आप क्या करोगे, एक हल्का सा बिंदु रख देते हो भाई ये होगा। जब आप दोबारा उसको करोगे ना क्वेश्चन, तो आपका माइंड रहेगा कि अच्छा ये वाला इसका आंसर होगा, तो अब दोबारा आपको आपको पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब आप बोलोगे सर ये इतनी जल्दी में तो आंसर याद हो जाएगा। नहीं मेरे लाल, जब एग्जाम देते हो तो वहां पे प्रेशर होता है, चीजें आप भूलते हो, मिस्टेक्स करते हो, तो ऐसे में अगर आप हल्का सा एक पेंसिल का पॉइंट लगा देते हो तो कोई दिक्कत नहीं, बट टिक मत करना, एग्जामिनर आपकी आपके जो पेपर को है वो टिक करने को पहले ही मना करेगा, ठीक है। तो पेपर पे कोई भी काट पीट नहीं करना, पेपर में कुछ नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ जो करना है वो कॉपी पे करना है, ठीक है। अब उसके बाद पेपर पे करोगे, फंसोगे, प्रॉब्लम होगा आपको, टाइम वेस्ट होगा आपका। अगला पॉइंट है कि मास्क अवश्य लेकर जाएं। अब भाई बोर्ड ने तो ऐसा नहीं लिखा है कि मास्क लेके जाओ, लेकिन पहले दिन जब पेपर जा, देने जाना तो मास्क जरूर लेके जाना, क्योंकि भाई मास्क अगर आप लेके जाओगे तो आपके लिए काफी ज्यादा मतलब ये अच्छा रहेगा। भाई अब उसको ना लगाओ अलग बात है, लेकिन आपके पास होना चाहिए कि भाई अगर एग्जामिनर ने बोला मास्क कहाँ है तुम लोग का, तो कम से कम मास्क तो होना चाहिए ना पास में, आप लगा लो, नीचे कर लो, अलग बात है, ठीक ठीक है, बात समझ में आ गई। फिर उसके बाद जो अगला पॉइंट है कि अपने स्कूल की ड्रेस पहनकर जा भी सकते हैं और नहीं भी। अगर आपको लगता है कि आपके स्कूल में स्पेशली जो लड़कियां हैं तो वो आ, कौन से कपड़े पहन के जाएं, सूट अगर आप पहन के जाते हो, मतलब जो आपका स्कूल यूनिफॉर्म था आप वही पहन के जाते हो, देन मतलब काफ़ी अच्छा है। अगर आपके स्कूल में स्कर्ट्स और जो शर्ट वगैरह जो भी चलता है गर्ल्स के लिए वो पहन के जा सकते हो। लेकिन मैं सभी से यही बोलूंगा कि आप अपने स्कूल की ड्रेस पहनकर ही जाएं और कोशिश ये करें कि आप जो है ना, बहुत अच्छे से सुनिएगा, अगर आप स्कूल की ड्रेस पहन के नहीं जाते हो, आप नॉर्मल कपड़े में जाते हो, तो भाई आप टी शर्ट या फिर शर्ट ही पहन कर जाएं। बहुत ज़्यादा अच्छे, मतलब मेरी बात ध्यान सुनिए, बहुत हैवी कपड़े पहन के मत जाओ, जितना नॉर्मल हो सके उतना पहन कर जाओ। अगर आप एक लोअर में भी पेपर देने जाओगे तो कोई पेपर देने से रोकेगा नहीं, आप जितना कंफर्ट फील करोगे उतना अच्छा पेपर होगा। इसीलिए भाई अपने आप को, अब हैवी जीन्स पहन लिया आपने किसी ने, अब लड़कियां क्या है हील पहन के जा रही है, देखो कहने में थोड़ा खराब लगता है लेकिन जो है सच्चाई वो बताता हूँ। लड़कियों को देखा पेपर टाइम पे कि वो हील हील पहन के जा रही, अब भाई ना चल पा रहे ना दौड़ पा रहे ना कुछ हो रहा है। नॉर्मल अगर आप घर के चप्पल पहन के भी जाओगे ना तो भी एग्जामिनर रोकेगा नहीं आपको पेपर देने से।
इसलिए आप चप्पल पहनकर भी जाओ, नॉर्मल जो घर पे आप पहनते हो स्लीपर, वही वाली स्लीपर पहन के जाओ, ठीक है, कोई रोकेगा नहीं। आप ना, आप बच्चे क्या सोचते हैं, नहीं मैं बहुत अच्छा बन के जाऊंगा, ठीक है, तो ऐसे कोई जरूरत नहीं है। मैं सभी से रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि आप जितना सिंपल हो उतना ज्यादा बेटर होगा, ठीक है। अगला पॉइंट है कि भाई सैंडल या चप्पल ही पहन कर जाएं, ठीक है। अगर आप जूते पहनकर जाते हैं तो भाई मैं बोलूंगा कि आप जूता अवॉइड करो, क्योंकि जूते में क्या होता है कि एग्जामिनर आपको चेक करने आएगा, फिर जूता उतरवाएगा, फिर देखेगा इसमें पर्ची तो नहीं है, ये तो नहीं है, टाइम वेस्ट होगा, ठीक है। तो इसलिए जूता पहन के बिल्कुल भी मत जाओ। और, और मैं तो बोलूंगा भाई पहले दिन तो बिल्कुल भी पहन के मत जाओ, ठीक है। मैं, मेरे साथ हो चुका है, मैं टेंथ में था, पहला पेपर मेरा मैथ का था, और मेरे प्यारे बच्चों मैं जूते पहन के गया था, कोई बताने वाला नहीं था, जूते मेरे स्कूल के बाहर उतार दिए गए थे। और उसके बाद पूरा मैं नंगे पांव जो है वहां तक गया, अपने रूम तक गया था। फिर वहां से फिर मुझे रूम में मैं बताऊं ना तो वहां पे पानी भरा हुआ था, मैं सच बोल रहा हूं, पानी भरा हुआ था, पानी टपक रहा था क्योंकि बारिश बहुत तेज से हो रही थी, पानी टपक रहा था, और ऐसे में फिर मैं पैर ऊपर करके बैठा था। तो सोच सकते हो कि भाई कितनी बड़ी प्रॉब्लम होती है अगर आप जूते पहनकर जाते हो, वे उतरवा दिए जाते हैं, ठीक है। ये डिपेंड करेगा किस स्कूल से आप हैं। तो मैं तो बोलूंगा कि भाई जूते पहन के मत जाओ, सैंडल है तो बहुत बढ़िया, नहीं तो चप्पल पहन लो घर के, आराम से चले जाओ, ठीक है। इसके बाद मेरे प्यारे बच्चों अगर मैं बात करूं इतने पॉइंट्स के बाद, अब पानी की एक पारदर्शी बोतल साथ में जरूर ले जाओ। अब पारदर्शी बोतल सब क्या होता है, जैसे अगर मैं बात करूं, यह है पानी की बोतल। अब पानी की बोतल ये वाली है ना, ये वाली है, एक छोटी बोतल आती है जो इससे भी कम हो, छोटी होती है, एक लीटर की, वो वाली लेके जाओ, ये रैपर उठा के पहले फेंक दो, ये सब हटा दो, तुम्हें कोई रोके ना, इतना पारदर्शी बन के जाओ कि तुम्हें कोई रोके ही ना। अब इसमें क्या है, इसको सर उखाड़ दें, बिल्कुल इसको उखाड़ के हटा दो, ट्रांसपेरेंट होना चाहिए बॉटल आपका, ठीक। आप ट्रांसपेरेंट लेके जाओ, जितना पारदर्शी बन के जाओगे उतना अच्छा पेपर होगा, क्योंकि उतना आप कंफर्ट फील करोगे। इसके बाद एक सामान्य घड़ी पहनकर जाएं। अब सर सामान्य घड़ी क्या होती है, आजकल डिजिटल वॉच, वॉच चल रही है जो ऊपर ब्लैक कलर का होता है, उनको भाई मत पहन कर, क्योंकि उनको आप पहले ही उतरवा दिया जाएगा, कहां रखोगे उनको तो पहन के जाना ही नहीं है। तो अगर आप उनको पहन के जाते हो तो प्रॉब्लम फेस करोगे, ठीक है। उतार के रख दिया जाएगा, फिर अब बोला जाएगा ठीक है इसको उतार के रख दिया है भाई, डब्बे में रखा हुआ है, आप आओ उसके बाद वापस लो आके, प्रॉब्लम होगा। एक नॉर्मल वॉच पहन के जाओ, जैसा कि आपको यहां पे दिख रहा है, देखो, ठीक है, इस तरीके का वॉच पहन के जाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। डिजिटल पहन के जाओगे रोके जाओगे, ठीक है, डिजिटल पहन के जाओगे तो रोके जाओगे। कुछ ऐसे स्कूल होते हैं जहां पे ये वाला वॉच भी नहीं पहन के जाने देंगे, क्योंकि आ, जो है बोला जाएगा कि भैया स्कूल के जो रूम है वहां पे वॉच लगा हुआ है, आपको कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अगर आपको ये वाली वॉच भी उतरवाई जाती है तो पहला क्वेश्चन आप करना कि सर क्या रूम में वॉच होगा, because of इसके ये हमारी पेपर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, तो don't forget it कि भाई आपके पास नहीं है तो मार्केट से अभी 150 रुपए की जो भी आपको मिलती है खरीद के रख लो, क्योंकि इसके बिना पेपर नहीं देना है, घड़ी पहन के जाना है तो जाना है तो जाना है, इसके बिना नहीं, क्योंकि सारा टाइम मैनेज यहीं से होने वाला है, तो ये आपके पास होनी चाहिए, ठीक है। आगे मेरी बात समझे, जो लोग राइट हैंड में बांधते हैं बहुत बढ़िया, लेफ्ट वाले भी हैं, अगर लेफ्ट में बांधते हो तो ठीक है, आपको जो लगे वो। मैं बोलूंगा कि आप इसको उठा के खोल के अपनी सीट पे रख लेना और सीट पे ही टाइम देखते रहना, ठीक है। जरूरी नहीं कि आप इसको हाथ में बांधो। लड़कियों को बोलूंगा मैं कि जो ट्रांसपेरेंट बैग है आप उसमें अपना वॉच रख लो, बहुत बढ़िया है, और उसके बाद उसी ट्रांसपेरेंट बैग से देखते रहो। लड़कों को भी बोलूंगा कि भाई हाथ में नहीं बांधने देते, आप ट्रांसपेरेंट बैग में बांध लो, आपको कंफर्ट रहेगा, बार बार हाथ उठा के ऊपर नहीं देखना पड़ेगा, ठीक है। आगे मेरी बात समझे, देखो जो भी है वो सारी चीजें मैं बता रहा हूं आप लोगों को। अब इसके बाद है कि भैया जंग जीत कर ही वापस आना, ऐसे खाली वापस मत आना, ठीक है। जंग जीत के आना। 3 घंटे आपकी लाइफ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इनमें जितना भी अच्छे से कर सको बहुत अच्छा करके आओ मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है। जाओ जंग जीत कर वापस आओ, यही मैं आप लोगों से कहूंगा। चलिए फिर आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you so much. Video को ज्यादा से ज्यादा फैला देना, शेयर कर देना उन बच्चों के साथ जिसको इस वीडियो की बहुत आवश्यकता है, बिकॉज ऑफ एक छोटी सी गलती आपकी लाइफ के लिए बहुत बड़ी हो सकती है। बिकॉज ऑफ फर्स्ट टाइम आप बोर्ड एग्जाम देने जा रहे हैं, मेरे तरफ से जो भी था मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है। आपका काम है कि इस वीडियो को लाइक करके आगे तक लोगों के साथ पहुंचाइए। Thank you so much, bye bye.